गुड इवनिंग बच्चों। देखो बच्चों, अपने political science की जो सेकंड बुक है, उस सेकंड बुक का जो अंतिम चैप्टर है भारतीय राजनीति नए बदलाव, यह चैप्टर अपने पढ़ रहे थे और आज इस चैप्टर की अंतिम क्लास होगी। अर्थात आज यह चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा और चैप्टर कंप्लीट होने के साथ में ही आपका सिलेबस भी पूरा हो जाएगा। अब सिलेबस पूरा होने के बाद में क्या करेंगे, अपने क्या रणनीति होगी, उसके ऊपर चर्चा अपने एक अलग से वीडियो में करेंगे, लेकिन उससे पहले अपने आज की ये जो क्लास है उसके ऊपर चर्चा करते हैं। देखो भैया, आज का जो अपनी ये वीडियो है या आज की अपनी जो कक्षा है, इसमें एक बड़ा ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। आपने सुना होगा कि अभी राम मंदिर बना था, ठीक है, अयोध्या में क्या बना था, राम मंदिर बना था। इसके अलावा जो मुस्लिम धर्म से संबंधित जो तीन तलाक कानून वाला सिस्टम है वो क्यों हुआ, किस प्रकार से हुआ, इनके पीछे क्या स्टोरी है, वो सभी आज अपने इस क्लास में पढ़ेंगे। तो आप अंत तक वीडियो के साथ में बने रहिए, क्योंकि ये दोनों ही टॉपिक है ना आपके परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी मोस्ट है, ठीक है। अब देखो अपने बात करते हैं भैया आज की क्लास की, और अपना जो टॉपिक है वो है सांप्रदायिकता, धर्मनिरपेक्षता और लोकतंत्र। ये अपने भारत के बारे में कहा जाता है कि भैया भारत जो है वो एक सांप्रदायिक देश है, एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है। धर्मनिरपेक्ष का मतलब जहां किसी भी धर्म को विशेष धर्म का या राष्ट्रीय महत्व का, राष्ट्रीय धर्म का दर्जा न दिया जाकर सभी धर्मों के साथ में समान व्यवहार किया जाता है, वह क्या होता है, धर्मनिरपेक्ष। धर्मनिरपेक्ष बोल दो या पंथ निरपेक्ष बोल दो, एक ही बात है। अब देखो हुआ क्या भैया, अपने 1990 के दशक में भैया अपने भारत में किस प्रकार की राजनीति स्टार्ट हो गई, धार्मिक राजनीति स्टार्ट हो गई। मतलब धर्म के नाम पर अपने भारतीय में राजनीति प्रारंभ हो गई। जैसे अपने बात करें कि जो बीजेपी है, बीजेपी कौन से धर्म को सपोर्ट करती है, अपने हिंदू धर्म को सपोर्ट करती है, हिंदुत्व की बात करती है, राम की बात करती है। इसके अलावा अगर अपने दूसरी पार्टी की बात करें, जैसे कांग्रेस है, कांग्रेस अपने मुस्लिम धर्म की बात करती है, ठीक है। तो इस प्रकार से अपने ये धार्मिक राजनीति का जो प्रारंभ है वह कब से हुआ था, 1990 के दशक से अपने धार्मिक राजनीति का प्रारंभ हो गया। 1980 में भैया भाजपा, भाजपा इसका पूरा नाम क्या है, भारतीय जनता पार्टी, या जिसको भैया अपने बीजेपी भी बोलते हैं, इस बीजेपी का गठन या भाजपा की स्थापना जो है वो कब हुई थी, 1980 में। और ये धार्मिक राजनीति जो है वो एक प्रकार से देखें तो यहीं से अपने भाजपा के गठन के बाद से स्टार्ट हुई थी। क्यों हुई थी उसकी चर्चा अपने आगे करेंगे। भैया 1980 में बीजेपी की क्या हो गई, स्थापना हो गई, बीजेपी का गठन हो गया। आपने पढ़ा होगा भैया जनसंघ पार्टी, इस जनसंघ पार्टी के मिलने से ही या इसी जनसंघ पार्टी के जो प्राचीन नेता थे, पुराने नेता थे, उन्हीं के सहयोग से अपने किसकी स्थापना हुई थी? भारतीय जनता पार्टी की स्थापना हुई थी। और जनसंघ पार्टी में आपको पढ़ा चुका हूँ, उन्नीस सौ इक्यावन में इसकी स्थापना हुई थी, श्यामा प्रसाद मुखर्जी। ठीक है, तो 1980 में भैया बीजेपी की क्या हो गई थी? स्थापना हो गई। देखो बीजेपी की स्थापना 1980 में और कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? अठारह में। इधर है आपके बसपा, बसपा यानी बहुजन समाज पार्टी, इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौरासी में। तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। अब यह ये भाजपा या जो भारतीय जनता पार्टी है, इसने कैसी राजनीति प्रारंभ कर दी? हिंदुत्व की राजनीति प्रारंभ कर दी। मतलब हिंदुओं के उत्थान के लिए, हिंदुओं के कल्याण के लिए, एक प्रकार से अपने हिंदू धर्म के लिए या हिंदू को बढ़ावा देने की राजनीति जो है वो कौन सी पार्टी के द्वारा प्रारंभ कर दी गई? बीजेपी के द्वारा प्रारंभ कर दी गई। अब यहाँ पे देखो एक क्वेश्चन आता है भैया, ये हिंदुत्व, इस हिंदुत्व शब्द का सर्वप्रथम जो प्रयोग है या इस शब्द का गठन जो है या इस शब्द का निर्माण जो है वो सबसे पहले किसके द्वारा किया गया था? वी डी सावरकर के द्वारा किया गया था। हिंदुत्व जो शब्द है, इस शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? वी डी सावरकर ने किया था भैया। वी डी सावरकर जो महाराष्ट्र के थे अपने, जिनका पूरा नाम था वीर विनायक दामोदर सावरकर, एक ऐसे क्रांतिकारी थे जिनको एक ही जन्म में भैया दो बार आजन्म कारावास की सजा हुई थी, या एक ही जन्म में दो जन्मों के आजीवन कारावास की सजा हुई थी, काला पानी की इनको सजा हुई थी। इन्होंने भैया अपने जो सावरकर थे, इन्होंने हिंदू को भारतीय राष्ट्र की बुनियाद बताया है। किन्होंने? सावरकर ने कहा कि जो हिंदू है वो भारतीय राष्ट्र की क्या है? बुनियाद है। अगर भारत अगर किसी के ऊपर टिका हुआ है, भारत की अगर कोई बुनियाद है तो वह क्या है? ओनली हिंदू है। ऐसा किसने कहा था? सावरकर ने कहा था। अब देखो भैया मेन चीज, उन्नीस सौ छियासी में भैया दो बातें हुई या दो घटनाएं हुई जिसके कारण भाजपा की राजनीति में वृद्धि हुई या भाजपा का उदय हुआ या भाजपा की एक प्रकार से जो पार्टी थी उसका विकास हुआ। और उन्नीस सौ छियासी में प्रधानमंत्री कौन थे? अपने राजीव गांधी। देखो लास्ट क्लास में मैंने थोड़ी सी लिखने में मिस्टेक कर दी थी, 1980 से चौरासी लिख दिया था, तो ये देखो माइनर मिस्टेक है, जल्दीबाजी में हो जाती है, तो थोड़ा सा आप ध्यान रख लिया करो, ठीक है। उन्नीस सौ छियासी में भैया दो घटनाएं घटित थी और इस समय अपने भारत के प्रधानमंत्री थे राजीव गांधी, जो उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ नवासी तक पीएम रहे थे और उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में मई उन्नीस सौ इक्यानवे इनमें हत्या हो गई थी। तो देखो दो घटनाएं क्या हुई थी भैया, पहले तो हुई थी मुस्लिम महिला अधिनियम उन्नीस सौ छियासी।
ठीक है, एक तो यह अधिनियम था मुस्लिम महिला अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, जिसका संबंध किससे है भैया? मुस्लिम धर्म में जो तलाक है, इस तलाक से जुड़े हुए जो अधिकार है इनसे संबंधित है। देखो हुआ क्या था, एक बासठ वर्षीय महिला थी जिसका नाम था शाह बानो, विधवा महिला थी। विधवा महिला थी तो मतलब विधवा का मतलब उसको तलाक दे दिया था। देखो अपने मुस्लिम समाज में या मुस्लिम धर्म में क्या है भैया, तलाक तलाक तलाक, ऐसा तीन बार कहने से तलाक हो जाता है। इस प्रकार का एक वहाँ पर सिस्टम है या इस प्रकार की एक परंपरा है, ठीक है। तो वहाँ पे तलाक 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 इस प्रकार से बासठ वर्षीय महिला थी, इसका नाम था शाह बानो। तो उसने कहा कि मुझे क्या दिया जाए, गुजारा बता दिया जाए। आपने तलाक दे दिया लेकिन उसके बदले में मुझे गुजारा बता दिया जाए कि मेरा घर कैसे चला, मेरा जीवन यापन कैसे चले, ठीक है। तो इसके लिए उसने कोर्ट में क्या कर दी, अर्जी दायर कर दी, कोर्ट में केस कर दिया। भैया कोर्ट जो था उस कोर्ट ने भी शाह बानो के पक्ष में फैसला सुनाया कि हाँ इनको गुजारा भत्ता मिलना चाहिए। लेकिन तभी जो मुस्लिम समाज है, मुस्लिम धर्म है भैया, इस मुस्लिम धर्म के जो नेता थे, जो बड़े-बड़े इमाम थे, मौलवी वगैरह जिनको अपने बोलते हैं वो थे, उन्होंने कहा कि यह जो है वो मुस्लिम पर्सनल जो कानून है या मुस्लिम कानून जो है उसके खिलाफ है। तो सर्वोच्च न्यायालय ने जो फैसला दिया ना वो क्या है, मुसलमानों के पर्सनल कानून के खिलाफ है या इस्लाम के खिलाफ है, हम इसको नहीं मानते। तब या अपने भारत में सरकार किसकी, अपने राजीव गांधी की कांग्रेस सरकार, और कांग्रेस सरकार ने भैया सर्वोच्च न्यायालय के इस आदेश को क्या कर दिया, निरस्त कर दिया। अब सर्वोच्च न्यायालय ने इस आदेश को निरस्त कर दिया तो उससे क्या हुआ, जो महिलाएं थी उन महिलाओं ने एक प्रकार से सरकार का विरोध किया कि ये सही कानून था, इसको लागू होने देना चाहिए था। महिलाओं ने विरोध किया, जो बुद्धिजीवी संगठन थे उन्होंने विरोध किया, और इनका पक्ष साथ ही साथ में किसने ले लिया, बीजेपी ने ले लिया। और बीजेपी ने कहा कि जिस दिन हम सत्ता में आएंगे इस कानून को भी क्या कर देंगे, समाप्त कर देंगे। और आपको पता हो अभी पिछले एक दो साल पहले अपने कानून बन चुका है, तलाक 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 वाला सिस्टम जो है वो क्या हो चुका है, समाप्त हो चुका है, ठीक है। दूसरी है भैया अयोध्या विवाद, ये मेन घटना है भैया। बाबरी मस्जिद देखो है क्या, अयोध्या विवाद बाबरी मस्जिद भैया अयोध्या पड़ता है अपने यूपी में, उत्तर प्रदेश में, ठीक है। वहां पर भैया ये अपने राम की जन्मभूमि है। अपने भारत में भैया पहला मुगल बादशाह आया था बाबर, जो अपने फरगना से आया था, ठीक है। बाबर जो है वो कब आया था हिंदुस्तान में, 1525 ईस्वी में आया था बाबर। और इस बाबर के समय भैया इसका एक सिपाही सालार था जिसका नाम था मीर बाकी। इस मीर बाकी ने क्या किया भैया, अयोध्या में जो राम मंदिर थे उनमें से एक राम मंदिर को तोड़ दिया और वहां पर क्या बना दी, बाबर के नाम पर एक मस्जिद बना दी और उस मस्जिद को क्या नाम दिया गया, बाबरी मस्जिद। मतलब ये सोलहवीं सदी की बातें हैं, अगर अपने चर्चा करें तो लगभग पंद्रह सौ सत्ताईस अट्ठाईस के आसपास की ये बातें हैं। तो बाबरी मस्जिद किसके द्वारा बनाई गई थी, मीर बाकी के द्वारा बनाई गई थी। मीर बाकी कौन था, बाबर का सिपह सालार। अब बाबरी मस्जिद बना दी साहब। बाबरी मस्जिद बनाने के बाद में यहाँ पर जो है वो धीरे धीरे एक प्रकार से भारत की आज़ादी के समय लगभग एक प्रकार से तनाव का सा माहौल कायम हो गया था। तब जो सुप्रीम कोर्ट था उस सुप्रीम कोर्ट ने भैया 1940 ईस्वी में इस बाबरी मस्जिद के क्या लगवा दिया, लोक लगवा दिया, ताला लगवा दिया। क्यों? क्योंकि अब यहाँ पर एक प्रकार से दंगे भड़कने स्टार्ट हो गए थे, एक प्रकार से हिंसा का माहौल कायम हो गया था। हिंदू कह रहे थे कि ये बाबरी मस्जिद जो है वो राम मंदिर के ऊपर बनाई गई है, इसलिए इसको तोड़ो, इसको यहाँ से हटाओ। मुसलमान कह रहे थे नहीं, ये हमारे यहाँ पे अल्लाह की मस्जिद है, हम इसको नहीं तोड़ेंगे, ये तो काफ़ी वर्षों पुरानी है। इस प्रकार से एक विवाद कायम हो गया था। तब 1940 में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा इस मस्जिद के ऊपर ताला लगवा दिया। अब देखो आगे क्या हुआ। उन्नीस सौ छियासी में भैया फैजाबाद जिला न्यायालय ने इस ताले को खोलने का क्या सुनाया, फैसला सुनाया। फैजाबाद न्यायालय जो था उसने कहा कि अब ये ताला क्या कर दिया जाए, खोल दिया जाए। इसलिए खोल दिया जाए क्योंकि यहाँ पर हिंदू जो है वो क्या कर सके, पूजा पाठ कर सके। क्योंकि अयोध्या जो है वो राम की जन्मभूमि है, हिंदू इसको पवित्र स्थान मानते हैं, इसलिए इसका ताला खोल दिया जाए ताकि हिंदू यहाँ पर क्या कर सके, पूजा पाठ कर सके। साहब जैसे ये खबर फैली ताला खोलने की, इस खबर से दोनों पक्ष क्या होने लग गए, लामबंद होने लग गए, इकट्ठे होने लगे। दोनों पक्ष कौन से, हिंदू और मुसलमान, कि अब ताला खुलने वाला है। ठीक है, इसी समय भैया भाजपा ने भी विश्व हिंदू परिषद और आरएसएस के साथ मिलकर इसे क्या बना लिया, एक चुनावी मुद्दा बना दिया। आरएसएस का मतलब राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ। ठीक है, इन्होंने भी मिलकर भैया इसे एक चुनावी मुद्दा बना दिया कि हाँ यहाँ पर राम का मंदिर था और ये मस्जिद जो है वो यहाँ पर क्या है, गलत है, नाजायज है। देखो इसी समय भैया गुजरात के सोमनाथ से, सोमनाथ क्या है, गुजरात में एक मंदिर है भैया, वहां से एक जगह है सोमनाथ का मंदिर, वहां से भैया अयोध्या तक एक बड़ी रथ यात्रा निकाली गई। किस समय, जिस समय ये मंदिर का ताला खुला था, एक बड़ी रथ यात्रा निकाली गई जिसमें अपने हजारों की संख्या में राम भक्त जो है उन्होंने भाग लिया। 6 दिसंबर, ये डेट तैयार रखना भैया, 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को भैया इस मस्जिद को क्या कर दिया गया, गिरा दिया गया। और जैसे ही यह मस्जिद गिराई गई, अपने भारत में जो है वो क्या होने लग गई, हिंसा होने लग गई, दंगे होने लग गए, एक प्रकार से हिंसक माहौल कायम हो गया। अपने बंबई जो है वहां पर लगभग 2-3 हफ्तों तक जो है वो हिंसा का माहौल रहा। क्यों? क्योंकि हिंदू और मुसलमान जो है वो आपस में लड़ने लग गए, आपस में झगड़ने लग गए।
इस समय भैया जब हिंसा बढ़ने लग गई तो यूपी जो था, यूपी अयोध्या जो है वो भैया कहाँ पर है? यूपी में ही है। तो यूपी में भैया अपने भारत के राष्ट्रपति जो थे उन्होंने क्या लागू कर दिया? राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया। कब? उन्नीस सौ बानवे में। उन्नीस सौ बानवे भैया धारा तीन सौ छप्पन या अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत यूपी में क्या लगा दिया गया? राष्ट्रपति शासन लगा दिया गया। क्यों लगाया? क्योंकि यूपी के जो मुख्यमंत्री थे भैया उन्होंने एक भाषण दिया था कि विवादित ढांचे की क्या की जाएगी? रक्षा की जाएगी। विवादित ढांचे की क्या की जाएगी? रक्षा की जाएगी। मतलब उसको एक विवाद बता दिया था उसने, का जो बाबरी मस्जिद जो थी उसने इस प्रकार का बयान दिया, उससे क्या हुआ, एक प्रकार से दंगे ज़्यादा भड़के थे। इसलिए जो राष्ट्रपति थे उन्होंने यहाँ पर अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का प्रयोग करते हुए राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया। राष्ट्रपति शासन में क्या होता है भैया, मुख्यमंत्री की सारी शक्तियां समाप्त हो जाती है और उस राज्य की जो शासन व्यवस्था है वो केंद्र सरकार के द्वारा या राष्ट्रपति के द्वारा चलाई जाती है। अब बात यह आती है कि साहब जिस समय ये यूपी में राष्ट्रपति शासन लगा था उस समय यूपी के मुख्यमंत्री कौन थे, या आपको पूछ ले कि जिस समय बाबरी मस्जिद को गिराया गया था उस समय यूपी के मुख्यमंत्री कौन थे, तो भैया यूपी में सरकार थी अपने बीजेपी की और बीजेपी के उस समय मुख्यमंत्री थे कल्याण सिंह। ये वहां के क्या थे उस समय सीएम थे, ठीक है। और फिर यह मामला जो है वो वापस कहाँ चला गया, कोर्ट में चला गया। और अभी आपको पता हो पिछले लास्ट ईयर जो है इस मामले की सुनवाई हुई है और सर्वोच्च न्यायालय ने यह आदेश दिया है कि बाबरी मस्जिद जो थी वहाँ पर पहले राम मंदिर था और इस वजह से भैया वहाँ पर राम मंदिर बनाने का कार्य भी प्रारंभ कर दिया गया है। अब अगला पॉइंट आता है गुजरात में मुस्लिम विरोधी दंगे या गोधरा कांड। देखो क्या हुआ था, मतलब यहाँ पर मस्जिद गिराई गई है, गुजरात में दंगे हुए हैं, गोधरा कांड क्या है ये गोधरा कांड, इसके बारे में अपने चर्चा करते हैं। देखो भैया फरवरी मार्च की बात है भैया, साल कौन सी है, 2002 में गुजरात में भैया भयंकर हिंसा हुई, मारपीट हुई और दंगे हुए। किन के बीच में? हिंदू और मुसलमानों के बीच में दंगे हुए भैया। लगभग 1100 की संख्या में लोग मारे गए और जिनमें से ज़्यादातर कौन थे, मुस्लिम संप्रदाय के लोग थे। क्यों हुए थे, देखो क्या हुआ था, इसका कारण क्या था। गोधरा स्टेशन पर घटी एक घटना थी भैया। गोधरा स्टेशन, गोधरा स्टेशन कहाँ पर है, अपने गुजरात में है भैया। जो पंचमहल जिला है वहां पर एक स्टेशन है जिसका नाम है गोधरा, ठीक है। घटना क्या घटी हुई थी देखो, अयोध्या से एक ट्रेन रवाना हुई थी, ठीक है, और उस ट्रेन में कौन थे भैया, कार सेवक थे, मतलब राम भक्त थे, ठीक है। और इसी ट्रेन में भैया गोधरा स्टेशन पर जो है वो क्या लगा दी गई, आग लगा दी गई।
मतलब एक ट्रेन रवाना हुई, इस ट्रेन में भी कार सेवक बैठे हुए थे एक डिब्बे के अंदर, और उस डिब्बे में गोधरा नामक जो स्टेशन है वहां पर क्या लगा दी गई, आग लगा दी गई, जिससे सत्तावन जो कार सेवक है उनकी जलने से क्या हो गई, मृत्यु हो गई। और यह आग जो है वो किसने लगाई थी या इसका आरोप किसके ऊपर आया था भैया, मुसलमानों पर आया था। यह कहा गया कि यह आग जो है वो किसने लगाई है, मुसलमानों ने लगाई है। तब भैया अपने गुजरात में क्या होने लग गई, हिंसा हो गई। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सत्तावन कौन मारे गए, हिंदू मारे गए। तब यहाँ गुजरात के जो हिंदू थे भैया, इन हिंदुओं ने किन को मारना काटना प्रारंभ कर दिया, मुसलमानों को मारना प्रारंभ कर दिया। और इसमें लगभग भैया कितने लोग मारे गए, ग्यारह सौ लोग मारे गए, जिनमें से अधिकांश कौन थे, मुस्लिम थे। अब यहाँ पर देखो क्वेश्चन क्या आता है कि गुजरात दंगे के समय या गोधरा कांड के समय गुजरात के मुख्यमंत्री कौन थे? तो भैया गुजरात के मुख्यमंत्री थे उस समय नरेंद्र मोदी, जो वर्तमान में अपने क्या है, भारत के प्रधानमंत्री है। और अगर क्वेश्चन पूछ ले उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे, तो वो थे भैया अपने अटल बिहारी वाजपेयी। ठीक है, इसी समय भैया अटल बिहारी वाजपेयी ने नरेंद्र मोदी जी को एक संदेश भी दिया था, एक खतन भी कहा था जो बड़ा फेमस है, कई बार अपने एग्जाम में पूछा जाता है। वो खतन क्या है कि मुख्यमंत्री को मेरा संदेश है कि वे राजधर्म का क्या करे, पालन करे। शासक को अपनी प्रजा के बीच जाति, मत या धर्म के आधार पर भेदभाव नहीं करना चाहिए। यह पंक्ति भैया 4 अप्रैल 2002 को अटल बिहारी वाजपेयी ने कही थी, किसे, नरेंद्र मोदी को। क्यों? क्योंकि गुजरात में क्या हो रहा था, हिंदू जो थे वो कीने मार रहे थे, मुसलमानों को मार रहे थे। तब अटल बिहारी वाजपेयी ने कहा कि आप गुजरात में जो है वो राजधर्म का पालन करो, आप यहाँ के एक नेता हो, आपको मेरा यह संदेश है कि आप अपनी प्रजा के बीच में जाति धर्म इसके आधार पर किसी प्रकार का भेदभाव मत करो। इसी घटना को बोलते हैं भैया अपने इतिहास में गोधरा कांड। ठीक है, अब भैया अपने दो छोटे-छोटे टॉपिक और है अपने इस बुक में, नाइन्थ नौवां जो चैप्टर है इसमें एक तो है भैया 2004 के लोकसभा चुनाव, मतलब 2004 में जो चुनाव हुए थे। देखो भैया एक बात ध्यान रखना, 2004 में जो चुनाव हुए थे ना, वो कौन सी लोकसभा के चुनाव थे, चौदहवीं लोकसभा के चुनाव थे। क्वेश्चन पूछ ले कि 2004 में जो लोकसभा चुनाव हुए वो कौन से चुनाव थे, तो चौदहवीं लोकसभा के चुनाव थे। और इसमें भैया सरकार किसकी बनी थी, सप्रग की बनी थी, अर्थात संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन, जिसको अंग्रेजी में भैया यूपीए भी कहते हैं। अर्थात ये किनका गठबंधन था, कांग्रेस पार्टी का गठबंधन था। कांग्रेस पार्टी के द्वारा बनाया गया ये क्या है, गठबंधन है। देखो यूपीए किनका है, कांग्रेस वालों का है। एक आता है एनडीए, वो किनका है, बीजेपी वालों का है।
ठीक है, तो 2004 में भैया यूपीए अर्थात संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन की सरकार बनी, जिसका नेतृत्व जो है वो किसने किया था? कांग्रेस ने किया था और प्रधानमंत्री बने थे अपने कौन? मनमोहन सिंह, जो 2004 से लेके 2014 तक अपने भारत की क्या रहे थे? प्रधानमंत्री रहे थे। फिर 2014 में चुनाव हो गए भैया, वो चुनाव हुए थे अपने ये चौदहवीं के हो गए, फिर पंद्रहवीं सोलहवीं के चुनाव। देखो ध्यान रखना, 2014 में जो चुनाव हुए थे वो कौन सी लोकसभा के चुनाव थे? सोलहवीं के। और वर्तमान में जो लोकसभा चल रही है वह कौन सी है? सत्रहवीं लोकसभा है, जिसके चुनाव कब हुए थे? 2019 में। 2019 में सत्रहवीं लोकसभा के चुनाव हुए। वर्तमान समय में सत्रहवीं लोकसभा चल रही है। अब देखो भैया, इस लोकसभा में कितनी सीटें हैं? 545 सीटें हैं वर्तमान में, ठीक है, जिनमें से 543 तो कैसी है? निर्वाचित है, मतलब चुनकर आते हैं, और दो कैसे होते हैं भैया? मनोनीत होते हैं। और ये मनोनीत जो है वो किसके द्वारा किए जाते हैं? राष्ट्रपति के द्वारा किए जाते हैं। अब देखो निर्वाचित मतलब जो चुनकर आ गए, जनता ने जिनको जिता दिया वो तो निर्वाचित हो गए, वो तो कितने आएंगे? 543। अब दो जो होते हैं मनोनीत होते हैं, उनको राष्ट्रपति मनोनीत करता है कि हाँ आप लोकसभा में क्या हो, सांसद हो। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये आता है कि ये दो सदस्य कौन होते हैं, राष्ट्रपति किनको मनोनीत करता है? तो ध्यान रखना भैया, राष्ट्रपति जो है ऐसे दो व्यक्तियों को मनोनीत करेगा जो क्या हो, एंग्लो इंडियन हो, अर्थात आंग्ल भारतीय हो। क्लियर है? तो देखो भैया ये 545 सदस्य कैसे हो गए? 530 तो चुने जाएंगे विभिन्न राज्यों से, ठीक है, तेरह सदस्य चुने जाते हैं केंद्र शासित प्रदेशों से, दो हो गए राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत, तो इस प्रकार से टोटल कितने होते हैं? 545। अब अगर आपको क्वेश्चन पूछ ले कि सत्रहवीं लोकसभा, सत्रहवीं लोकसभा में कितनी सीटों के लिए चुनाव हुए, तो ध्यान रखना चुनाव तो हमेशा 543 सीटों के लिए होते हैं, दो तो क्या होते हैं, मनोनीत होते हैं। क्वेश्चन आ जाए सत्रहवीं लोकसभा में बीजेपी को कितनी सीटें मिली, तो बीजेपी को भैया 303 सीटें मिली, मतलब इस बार गठबंधन की सरकार नहीं है, स्पष्ट बहुमत है बीजेपी के पास में, कोई दिक्कत ही नहीं है। और कांग्रेस को कितनी सीटें मिली थी? मात्र चौवन सीटें मिली थी। यह था अपना चैप्टर। अब आप कॉपी निकालो और हेडिंग लगाओ, सांप्रदायिकता, धर्मनिरपेक्षता और लोकतंत्र, और इसमें लिखो भैया एक चीज और देख लेना भैया, यहाँ पे ये दो क्वेश्चन छोटे छोटे क्वेश्चन और पूछते हैं। बसपा यानी बहुजन समाज पार्टी की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौरासी में। किसने की थी? बाबा कांशीराम ने की थी। और इसका जो प्रतीक चिन्ह है वो क्या है? हाथी है। एक है भैया बामसेफ, जिसकी चर्चा आपने पिछली क्लास में भी कर चुके हैं। सातवां जो चैप्टर पढ़ाया था उसमें बताया था मैंने बामसेफ। दलित पैंथर्स जो था भैया महाराष्ट्र में, दलितों का एक समूह जो था, उस दलित पैंथर्स की जब समाप्ति हो गई थी तब उसके स्थान पे एक नया संगठन बना था जिसका नाम था बामसेफ, जिसका पूरा नाम है backward and minority employees federation. और इसका गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ अठहत्तर में। बस इतना ही आपको ध्यान रखना है, आपका चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। हेडिंग लगाओ, सांप्रदायिकता, धर्मनिरपेक्षता और लोकतंत्र, और इसमें लिखो भैया उन्नीस सौ नब्बे के दशक में धार्मिक राजनीति का उदय हुआ। धार्मिक राजनीति का उदय भारतीय जनता पार्टी की देन माना जाता है। भारतीय जनता पार्टी की स्थापना 1980 में हुई। भारतीय जनता पार्टी की स्थापना 1980 में हुई। बीजेपी के द्वारा ही हिंदुत्व की राजनीति का प्रारंभ किया गया। इस हिंदुत्व शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम वी डी सावरकर ने किया। वी डी सावरकर ने हिंदू को भारतीय राष्ट्र की बुनियाद बताया। फिर पैराग्राफ चेंज करके लिखो भैया, उन्नीस सौ छियासी में दो बातें हुई जिसके कारण भाजपा की राजनीति में विकास या वृद्धि हुई। नंबर एक, मुस्लिम महिला अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, तलाक से जुड़े अधिकार। इसमें लिखो भैया, एक बासठ वर्षीय महिला शाह बानो का जब तलाक हो गया तो उसने गुजार गुजारा भत्ता प्राप्त करने के लिए कोर्ट में अर्जी दायर की तथा कोर्ट ने भी उसके पक्ष में फैसला सुनाया। लेकिन मुस्लिम नेताओं ने इस फैसले को इस्लामिक कानून के खिलाफ बताया, तब सरकार ने इसे निरस्त कर दिया। इस घटना के कारण भारत की महिलाओं, इस घटना के कारण भारत की महिला संगठनों, बुद्धिजीवियों और भाजपा ने कांग्रेस की आलोचना की तथा कांग्रेस की इस नीति को अनावश्यक रियायत अथवा तुष्टिकरण की नीति कहा। नंबर दो हेडिंग लगाओ भैया, अयोध्या विवाद बाबरी मस्जिद। इसमें लिखो, देखो लिखो इसमें, सोलहवीं सदी में मुगल शासक बाबर के समय बाबर के सिपाह सालार मीर बाकी ने अयोध्या में स्थित एक राम मंदिर को तोड़कर उसके स्थान पर एक मस्जिद का निर्माण करवाया, जिसे बाबरी मस्जिद के नाम से जाना जाता है।
आज़ादी के कुछ समय पहले 1940 में सरकार न्यायालय के द्वारा इस मस्जिद को ताला लगवा दिया गया, लेकिन 1986 में फैजाबाद जिला न्यायालय ने ताला खोलने का फैसला सुनाया और कहा कि यह हिंदुओं का पवित्र स्थल है, हिंदू यहाँ पूजा पाठ कर सकते हैं। इस खबर से दोनों पक्ष लामबंद होने लगे। इस समय भाजपा ने विश्व हिंदू परिषद तथा राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के साथ मिलकर इसे चुनावी मुद्दा बनाया। इसी समय गुजरात के सोमनाथ से अयोध्या तक एक बड़ी रथ यात्रा निकाली गई तथा 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को बाबरी मस्जिद को गिरा दिया गया। जब बाबरी मस्जिद को गिराया गया तब वहाँ पर भयंकर तब वहाँ पर भयंकर दंगे और हिंसा हुई। इसी दौरान यूपी के मुख्यमंत्री कल्याण सिंह ने एक बयान दिया कि विवादित ढांचे की रक्षा की जाएगी। इस कारण यूपी में राष्ट्रपति शासन लगा दिया गया और यह मामला वापस कोर्ट में चला गया। आगे लिखो, हेडिंग लगाओ, गुजरात में मुस्लिम विरोधी दंगे गोधरा कांड। लिखो भैया इसमें लिखो, फरवरी मार्च 2002 में गुजरात के मुसलमानों के विरुद्ध बड़े पैमाने पर हिंसा हुई। अयोध्या की ओर से गुजरात आ रही एक ट्रेन की बोगी राम भक्त कार सेवकों से भरी हुई थी। इसमें गोधरा स्टेशन पर आग लग गई अथवा कुछ ल, अथवा कुछ लोगों ने यह कहा कि यह आग मुसलमानों ने लगाई है। इस आग से सत्तावन व्यक्ति मारे गए, जिसके कारण अगले ही दिन गुजरात के अनेक भागों में मुसलमानों के विरुद्ध बड़े पैमाने पर हिंसा हुई। हिंसा लगभग एक महीने तक जारी रही। इस हिंसा में लगभग 1100 व्यक्तियों की मृत्यु हुई, जिनमें अधिकांश मुसलमान थे।
इस समय इस समय गुजरात के मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी थे तथा भारत के प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी थे। इन दंगों के समय भारत के प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने 4 अप्रैल 2002 को एक संदेश गुजरात के मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी को दिया, जो इस प्रकार है। इन्वर्टेड कोमा में लिखो भैया, मुख्यमंत्री को मेरा संदेश है कि वे राजधर्म का पालन करें, शासक को अपनी प्रजा के बीच जाति, मत या धर्म के आधार पर भेदभाव नहीं करना चाहिए। बस। फिर एक छोटी सी नीचे हेडिंग लगा लो 2004 के लोकसभा चुनाव, और इसमें लिखो भैया 2004 में हुए लोकसभा चुनाव में 2004 में हुए लोकसभा चुनाव चौदहवीं लोकसभा के चुनाव थे, जिसमें सप्रंग ब्रैकेट में कहना संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन यूपीए की सरकार बनी और नेतृत्व कांग्रेस पार्टी के द्वारा किया गया तथा भारत के प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह बने। बस, ठीक है। फिर इसके बाद में नीचे लिखो भैया, सेकंड लाइन में लिखो पंद्रहवीं लोकसभा के चुनाव, ये चौदहवीं के हो गए ना, पंद्रहवीं लोकसभा के चुनाव 2009 में हुए, ठीक है। इसमें भी यही सिस्टम रहा था सेम टू सेम। फिर नेक्स्ट पॉइंट में लिखो सोलहवीं लोकसभा के चुनाव 2014 में हुए, जिनमें एनडीए की सरकार बनी। यूपीए तो कौन सी है, कांग्रेस के गठबंधन वाली, एनडीए किनकी है, अपने बीजेपी की वाली, ठीक है। एनडीए की सरकार बनी जिसका नेतृत्व एनडीए यानी राजग, एनडीए की सरकार बनी जिसका नेतृत्व भाजपा ने किया और नरेंद्र मोदी भारत के प्रधानमंत्री बने। फिर हेडिंग लगाओ भैया 2019 के लोकसभा चुनाव, और इसमें लिखो 2019 के लोकसभा चुनाव सत्रहवें आम चुनाव थे, जिसमें कुल 545 सीटें 545 सीटें सीटों के लिए चुनाव हुए। इन 545 में से 543 निर्वाचित तथा दो सीटें राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत होती है। ये दो सदस्य एंग्लो इंडियन या आंग्ल भारतीय होते हैं तथा 543 में से 530 सदस्य विभिन्न राज्यों से, 13 सदस्य केंद्र शासित प्रदेशों से चुने जाते हैं।
सत्रहवीं लोकसभा के आम चुनाव में भाजपा को 303 सीटें तथा कांग्रेस को चौवन सीटें मिली। तथा तीसरे स्थान पर जो पार्टी रही उसका नाम डीएमके है। डीएमके यानी द्रविड़ मुनेत्र कड़गम, जो तमिलनाडु में है, ठीक है। अब दो पॉइंट और लिख लो भैया, ये हटके है इनसे, ठीक है, अपने चैप्टर में ही है। पहले तो हेडिंग लगा लो बसपा, बसपा, और इसमें लिखो भैया बसपा का पूरा नाम बहुजन समाज पार्टी है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में बाबा कांशीराम ने की। इसका प्रतीक चिन्ह हाथी है। और फिर एक पॉइंट और लिख लो नीचे, बामसेफ का गठन उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ, ठीक है। ये भैया आपका सिलेबस जो है वो कंप्लीट हो चुका है। Okay, that's all.